दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे OROP पर घमासान, कमेंट्स, ट्वीट्स और यूट्यूब वीडियोस की भरमार तथा मेजर जनरल satbir सिंह साहब ने गवर्नमेंट ने जो 2014 में OROP दी थी, उस OROP को लंगरी OROP बताया है और ट्वीट किया है इसके बारे में। बंदे के ट्वीट के रिप्लाई में ऐसा साहब ने रीट्वीट किया है। इसके बाद हम जानेंगे sparsh पर pensioners के माइग्रेशन का अगस्त महीने में रिकॉर्ड तोड़ स्थानांतरण किया है, जिसका जारी हुआ है पीआईबी और sparsh की तरफ से पुराने pensioners को भेजा जा रहा है pensioner आईडी। तो अब उनको आगे करना क्या है? तो दोस्तों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, OROP 16 मार्च 2022 से लेकर आज 7 सितंबर 2022 तक में अब मेजर जनरल satbir सिंह साहब का कहना है कि उनकी टीम सितंबर माह के पहले वीक में कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट फाइल करने का विचार बना रही है। इसी कड़ी में कई ट्वीट्स बतौर रिप्लाई देखे गए, जहां कई डिफेंस पेंशनरों ने कहा कि अभी हमें 14 सितंबर तक का कम से कम इंतजार करना ही चाहिए, ताकि गवर्नमेंट को जो समय कोर्ट ने टाइम एक्सटेंशन अपील को रीसबमिट करने के लिए दिया है उसे पूरा किया जा सके। क्योंकि यदि गवर्नमेंट अपनी टाइम एक्सटेंशन की अपील को रीसबमिट करती है तो फिर कुछ रास्ता निकल सकता है, ऐसी उम्मीद की जा रही है। इसी कड़ी में, इसी श्रृंखला में ये ट्वीट आप देख पा रहे हैं, ये ट्वीट किया है ग्रुप कैप्टन टीपी श्रीवास्तव साहब ने। 1 सितंबर का ट्वीट है और इसमें लिखा है, dear Satbir, by challenging our own government we as soldier are projecting military in poor light. It is never too late to realise when to stop. What has been the accomplishment of the OROP ignition, trade union style, creations of bad image of military in the eyes of civilians. Please stop. तो श्रीवास्तव जी कहते हैं कि डियर जनरल साहब, हम सिपाही हैं और अनुशासन हमारा वर्च्यू है। हम अपनी ही गवर्नमेंट के खिलाफ मिलिट्री को पुअर लाइट में प्रोजेक्ट कर रहे हैं, जैसा कि सिविल आंदोलनकारी या सिविलियंस करते हैं। यानी कि क्या OROP का प्रोटेस्ट ट्रेड यूनियन की तर्ज पर ही पूरा होना है? आफ्टर ऑल हम सोल्जर हैं, वी आर सोल्जर्स। और किसी बड़े और महान व्यक्ति ने कहा है, once a soldier is always soldier. मतलब कि जो व्यक्ति दिल से एक बार सिपाही बन जाता है वह मरणोपरांत तक सिपाही की तरह बर्ताव करता है, सिपाही का ही जीवन जीता है, वह देश का सैनिक ही रहता है, वो देश के विपरीत नहीं चल सकता, क्योंकि आफ्टर रिटायरमेंट भी सैनिक पर डिफेंस के कानून और भारतीय संविधान के प्रतिरक्षण वाले जो लॉज हैं वो इफेक्टिव होते हैं।
इस तरह के आंदोलनों से मिलिट्री की प्रतिष्ठा और छवि को खराब किया जा रहा है। इसी संबंध में मेजर जनरल satbir सिंह साहब ने जो है रिप्लाई दिया है। अब आपको मैं वो रिप्लाई भी बता देता हूँ। ये रिप्लाई दिया है satbir साहब ने और satbir साहब ने बताया है कि 14 years we have been pleading with the government for the justice which has not been granted. Do you think government would have given us even Langri OROP? Even Langri OROP. That is the word used by Major General Satbir Singh. Had we not peacefully protested, should soldiers not get justice? We should continue to seek justice peacefully. इसका मतलब है दोस्तों कि गत 14 सालों से हम न्याय के लिए प्रयासरत हैं, जो कि अभी तक भी हमें नहीं दिया गया है। क्या आपने कभी सोचा है कि गवर्नमेंट ने हमें पूरी OROP नहीं दी, इवन लंगरी OROP हमें दी गई है? इसका मतलब है मेजर जनरल satbir सिंह साहब हमेशा से ओरिजिनल OROP यानी असली OROP की बात करते आए हैं और मांग रखते आए हैं। गवर्नमेंट ने 1 जुलाई 2014 से जो OROP दी थी उसे लंगरी OROP कहते हुए जनरल satbir सिंह साहब आगे लिखते हैं कि क्या हमने और हमारे सैनिकों ने शांतिपूर्ण प्रोटेस्ट नहीं किया? क्या हमें जस्टिस न्याय फैसला नहीं मिलना चाहिए? हम लगातार शांतिपूर्ण तरीके से न्याय की मांग करते रहेंगे। दोस्तों, ISM के chief major general satbir Singh साहब सेना मेडल एक सच्चे क्रांतिकारी योद्धा हैं और एक सच्चे आंदोलनकारी हैं। शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बातों को मनवाना उन्हें बहुत अच्छे से आता है, लेकिन ये सिर्फ वो पूरी pensioners कौम के लिए नहीं कर रहे हैं, ये सिर्फ वो अपनी अफसर कैटेगरी के लिए ही लड़ाई लड़ रहे हैं पूरी ईमानदारी से। अब हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनको अपनी लड़ाई अपने तरीके से अपने बंदों के लिए लड़ने की ज़रूरत है। ध्यान रखना कि OROP, ओरिजिनल OROP जो है वो मुद्दा नहीं है, मुद्दा है OROP का revision. एट अ प्रेजेंट हमें OROP का revision चाहिए, ओरिजिनल OROP नहीं चाहिए, क्योंकि ओरिजिनल OROP के बारे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बिल्कुल कहा था कि OROP नीतिगत है, उसमें कोई भी किसी तरह का कमी नहीं है। अब बात है आपके OROP revision की, जो कि आपको 3 महीने के अंदर दिया जाएगा। ऐसा 16 मार्च 2022 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने वर्डिक्ट दिया था, परंतु उसका इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ। वो इसलिए क्योंकि उसमें हम हमारे लीडर्स अड़चने डालते रहे, किसी न किसी तरह की रुकावट डालते रहे। परंतु इस बार ऐसा नहीं होगा, क्योंकि government knows the fact of OROP। 8 सालों में यानी 2014 से लेकर 2022 तक OROP, disability pension, pension revision, DA arrears, notional increment, होनी रैंक्स फाइनेंशियल बेनिफिट्स के मामले, वार can, वार कैदियों के छुड़वाने के मामले, MSP का मामला, सीएसडी एनोमलीज का मामला और ऑफिसर्स जेसीओस ओआरस डिस्क्रिमिनेशंस, ईसीएसएच की एनोमलीज, जहां आफ्टर रिटायरमेंट भी ऑफिसर जेसीओ ओआरस कैटेगरी में रखा गया है बंदों को कि ट्रीटमेंट भी as a officer, as a JCO, as a ORS आपको वार्ड में शिफ्ट किया जाएगा। ये किस तरह की पंगु सोच है, इसका अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल है। कम से कम किसी बंदे को ट्रीटमेंट तो इस तरह से मत करो। आफ्टर रिटायरमेंट बंदा सिविलियन हो जाता है, उसके बाद उसको ये रूल्स कि आप अफसर हो, आप जेसीओ, आप ओआरस हो, उस तरह से आपको वार्ड मिलेगा, that is not a good manner and not a good thing. और अन्य ऐसे ही मामले pensioners द्वारा कई चिट्ठियों, पत्रों, फोटोज़, ईमेल्स, फोन्स द्वारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को सूचित किए गए हैं पिछले आठ सालों में। हम सभी मामलों के लिखित दस्तावेज गवर्नमेंट के पास संग्रहित कर चुके हैं, यानी कि हमने लेटर्स भेजे हैं तो वो एज ए एविडेंस हैं। आप समझो कोई दस्तावेज आपने लिखित भेजा है साइन करके, तो वो जब बाय डाक पहुंचा है तो वो गवर्नमेंट के पास संग्रहित हो चुका है और वो एज ए एविडेंस काम आ सकता है। और अब गवर्नमेंट ऑफिसर्स वर्सेस ओआरस के डिस्क्रिमिनेशन को मिटाने के मूड में है, इसलिए इस मूड ऑफ ओआरस वेलफेयर को भंग करने के लिए और ऑफिसर्स की तरफ ध्यान खींचने के लिए OROP को लटकाने की प्रक्रिया चालू है 16 मार्च 2022 से। OROP मिलेगा, लेकिन कितना और कब, ये सिर्फ गवर्नमेंट ही तय कर सकती है। Government has power to make a rule, nobody can refuse the government, क्योंकि supreme of power is a government. आपको पता है कार्यपालिका हमेशा ही सुप्रीम रही है, उसके ऊपर सुप्रीमो न्यायपालिका रही है। ऐसा हमारा तंत्र है, लोकतंत्र। ना कोई संगठन तय कर सकता आपकी OROP कब मिलेगी, कब कितनी मिलेगी, और ना ही कोई अफसर तय कर सकता है। तो आपको लेट सी वाले मोड में रहना है, यानी कि ऑब्जर्वेशन मोड में रहना है कि क्या चल रहा है, और नोट करते रहना है कि गवर्नमेंट ने कब कौन सा नोटिफिकेशन निकाला। ऑफिशियल चीज़ों को आपने नोट डाउन करके रखना है। 16 तारीख मार्च में जजमेंट आया, फिर रिव्यू पिटीशन डाली गई, टाइम एक्सटेंशन अपील डाली गई, अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की बारी है, तो 2022 को आप भूल जाओ, 2023 में जंप कर लो डायरेक्ट। इन चीज़ों को आप नोट डाउन करोगे और इनका आकलन करोगे। मैं आपको बता देता हूँ, एज ए ex servicemen मैं आपको इंटीमेट करना चाहूँगा कि कोर्ट में जो प्रोसीजर्स होते हैं उनमें मिनिमम 30 डेज़ और मैक्सिमम 90 डेज़ का टाइम दिया ही जाता है। यदि आप कोई भी कार्रवाई करोगे, कोई अपील करोगे, उसको रिसबमिट करवाना है तो 90 डेज़ का टाइम आपको दे दिया जाएगा। इसी तरह के टाइम से यदि एक्सटेंशन या कोर्ट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में मिलते रहे तो आपका ये 2022 भी ख़त्म हो जाएगा, OROP का revision आपको मिल ही नहीं पाएगा।
तो आप बेसिकली ये समझो कि यदि कोई OROP दे सकता है तो वो गवर्नमेंट है। आपका प्रोटेस्ट, आपका आंदोलन या आपकी कोई भी हिमाकत और हरकत आपको OROP नहीं दिला सकती। OROP सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट दे सकती है। इसलिए we support the government and we observe the government, ये ज़रूरी है। आप किसको सपोर्ट करेंगे ये आपका अपना अधिकार है, लेकिन कम से कम आपको गवर्नमेंट की तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है कि गवर्नमेंट OROP नहीं दे रही है तो उसके क्या कारण है, ऐसी कौन सी प्रॉब्लम्स हैं जिसकी वजह से गवर्नमेंट इस पर ध्यान नहीं दे रही है, तवज्जो नहीं दे रही है। ठीक है, अच्छा, अब आगे हम बात कर लेते हैं sparsh के बारे में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये एक PIB है जो 2 सितंबर को निकाली गई थी। sparsh के माध्यम से रक्षा pension भोगियों को रिकॉर्ड डिजिटल वितरण 5.6 लाख pension भोगी डिजिटल प्लेटफॉर्म पर गई। यानी कि sparsh माइग्रेशन जहां गवर्नमेंट ने प्रेस रिलीज करके ये बताया है, तो ये sparsh अब आपके pensioners के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। आप ये गलतफहमी में ना रहें कि sparsh हट जाएगा या sparsh को हटा दिया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। sparsh से ही सब कुछ होने वाला है। तो आपके लिए अच्छा होगा कि आप जितना ज़्यादा, जितना अच्छे से, जितना फ्लुएंटली sparsh को जान लें, वो आपको इजी टू लिविंग बनाएगा। ठीक है दोस्तों, तो sparsh का जो इस अगस्त के महीने में जो आंकड़ा है माइग्रेशन का, वो 5.6 लाख, यानी कि इससे पहले इतना बड़ा ट्रांसफ़र एक महीने में नहीं किया गया है। काफ़ी अच्छी स्पीड है गवर्नमेंट की। तो जल्द ही आप सबको pensioner आईडी, यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे और फिर उसके बाद आप अपना PCDA में जो आपका अकाउंट है वो आप खुद मैनेज कर पाओगे कि क्या कुछ उसमें चल रहा है, क्या आप खुद अपनी ग्रीवेंसेस डाल पाओगे। बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे फ़ायदे आपको उसमें मिलने वाले हैं। तो पहले इस PIB को देख लेते हैं, फिर आगे की जानकारी लेंगे। डिजिटल इंडिया पहल को गति देते हुए pension प्रशासन के लिए प्रणाली रक्षा या sparsh द्वारा अगस्त 22, 2022 के महीने में रक्षा pension भोगियों को डिजिटल रूप से 3090 करोड़ रुपए से अधिक वितरित किए हैं। यानी कि जो आपको pension दी है ना, वो 3090 करोड़ रुपए से अधिक अमाउंट जो है sparsh के द्वारा दी है। और ये क्या है, ये एक अन्य उपलब्धि है। अगस्त 2022 के महीने में 5,62,946 रक्षा pension भोगियों को सफलतापूर्वक डिजिटल प्लेटफॉर्म पर sparsh पर sparsh प्रणाली में pension भोगियों को ट्रांसफ़र किया है और कुल संख्या इनकी 11 लाख हो चुकी है। यानी कि भारत के कुल रक्षा pension भोगियों का 33% जो है ट्रांसफ़र हो चुके हैं। अब आपका भी नंबर जल्दी ही आने वाला है। पोस्ट 2016 का कंप्लीट हो चुका है, अब pre-2016 का चल रहा है दोस्तों। तो आप सब pre-2016 वाले अलर्ट रहें फ़ोन को एक्टिवेट रखें, मैसेजों को डिलीट ना करें, अपने ईमेल्स और उस पर जो भी pensioner आईडी आती है उसको प्रॉपर राइट डाउन करके रखें फॉर द फर्दर pension. ये परिवर्तन कदम कार्मिक नवाचारों के माध्यम से ही संभव हो सकता है। sparsh वेब आधारित प्रणाली जो pension दावों को प्रोसेसिंग करती है और बिना किसी बाहरी हस्तक्षेप के रक्षा pension भोगियों के बैंक खातों में प्रत्यक्ष रूप से pension जमा करती है। यानी कि कुल मिला के sparsh ने ये काम शुरू कर दिया है pre-2016 के लिए। अब पहले एक मैसेज कुछ pensioners को मिला था डायरेक्टिव्स की तरफ से कि आपकी pension जो है sparsh पर ट्रांसफ़र कर दी गई है। अब pensioners को ये मैसेज मिलने लगा है, ये देख लीजिए, मेरे पास ये मैसेज आया था किसी दिग्गज का, उन्होंने ये लिखा है, उनके पास ये मैसेज आया था, इसमें लिखा है डियर सिपाही Hardev Singh, pensioner ID M I G S S C zero zero zero, आगे जो डिजिट हैं वो हाइड कर रखे हैं for the security reason. Your identification is due on 30 November. क्या बोला है इन्होंने कि 30 नवंबर को आपका डीएलसी जमा होना है, उससे पहले आपको टीएलसी जमा करना है, डीएलसी, ठीक है। Please complete the same to avoid stoppage of the pension. इसको आप कंप्लीट कर लें ताकि आपकी pension पर स्टॉपेज ना लगे। और अब ये कैसे होगा? sparsh के थ्रू होगा। लाइफ सर्टिफिकेट प्रोसीजर 1 में विजिट करना है sparsh defence pension dot gov dot in पर, या विजिट कर सकते हैं आप nearest pension service centre for assistance. आप कॉल कर सकते हैं इस नंबर पर one eight double zero one eight zero five three two five, साढ़े नौ से छः बजे तक मंडे टू फ्राइडे। ये मैसेज अभी सर्कुलेट किया जा रहा है pensioners को, तो इस मैसेज को देख के घबराने की जरूरत नहीं है। आपको कम से कम ये जानना चाहिए कि ये जो pensioner आईडी है ये विदाउट सफिक्स pensioner आईडी जो है यही तुम्हारा sparsh ppo है। बट ये sparsh ppo कब बन जाएगा? जब इसमें सफिक्स नंबर जुड़ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो वो आगे इसके बारे में टाइम टू टाइम आपको update करते रहेंगे। तो ये तीन इंपॉर्टेंट जानकारियाँ मैं आपके लिए के लिए आया था। That's all from this video. Jai Hind for the next.